बिहार की आबादी कितनी है? लमसम तेरह करोड़ होगी। और उसके बाद पटना के नौबतपुर में हनुमंत कथा कह रहे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कहते हैं, आबादी लमसम बारह तेरह करोड़ के आसपास होगी, हमने गिनी तो नहीं है, लेकिन उसके बाद पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कहते हैं कि इन अगर तेरह करोड़ लोगों में मात्र पांच करोड़ लोग भी अगर अपने घर के आगे अपने धर्म का ध्वज लगा ले, मतलब कि झंडा लगा ले, और घर से निकलने से पहले तिलक लगाकर निकलें, तो समझ लीजिए कि जो हम चाहते हैं वो हो जाएगा। और हम अब जब अगली बार बिहार आए तो आप याद रखिए कि पांच करोड़ लोगों को अपने घर के आगे ध्वज लगाना है और घर से निकलने से पहले तिलक लगाकर घर से बाहर निकलना है। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री हनुमंत कथा कह रहे थे और बीच-बीच में वो बताते रहते हैं भक्तों को कि वो क्या चाहते हैं और भक्तों को क्या करना चाहिए। धीरेन्द्र शास्त्री ने कल ऐसे ही बातों-बातों में सारे जो भक्त थे उनको एक आदेश दिया, उनको बताया कि कैसे बिहार वो कर पाएगा जो पंडित धीरेन्द्र शास्त्री सोचते हैं और उसके लिए क्या करना होगा, ये पंडित धीरेन्द्र शास्त्री खुद बता रहे थे। वो कहते हैं कि बिहार की आबादी लमसम बारह तेरह करोड़ होगी और उनमें से मात्र पांच करोड़ लोग अगर मेरी बात को मान लें तो हम लोग जो चाहते हैं वो हो जाएगा। और समझिए इस बात को कि आपको अपने घर के आगे ध्वज लगाना है, घर से निकलने से पहले तिलक लगाना है, रामचरितमानस का पाठ करना है। अगर पांच करोड़ लोगों ने ये काम कर लिया तो समझ जाइए जो पंडित धीरेन्द्र शास्त्री चाहते हैं वो काम हो जाएगा। अब समझ आएंगे आपको हम इस वीडियो में यही बात, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाने का दावा करती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम लेंगे। अब लौटते हैं पंडित धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ बाबा बागेश्वर पर। बाबा बागेश्वर पिछले चार दिनों से बिहार में हैं और बिहार में रहकर बाबा बागेश्वर कई ऐसी बातें कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि देखिए, जब अगली बार हम बिहार आए तो हमको ऐसा लगना चाहिए कि पूरा बिहार राममय हो चुका है और राममय कैसे होगा इसका विधि भी पंडित धीरेन्द्र शास्त्री बता रहे थे। वो कह रहे थे कि बिहार की आबादी जितनी है उसमें से मात्र अगर पांच करोड़ लोग भी मेरी बात को मान लें तो समझ लीजिए कि काम हो जाएगा। और वो बात क्या थी? बात ये थी कि उन पांच करोड़ लोगों को अपने घर के सामने ध्वज लगाना है, अपने धर्म का मतलब कि झंडा लगाना है, और घर से निकलने से पहले उनको माथे पर तिलक लगाना है, रामचरितमानस को हमेशा अपने करीब रखना है।
अब समझिए इस बात को, पंडित जी घूम घूम कर सनातन का प्रचार करते हैं। उनके हिसाब से अगर आप अपना धर्म छोड़ते हैं तो ये गलत बात है। वो कहते हैं बहुत आसान सा बात कि देखिए, अपने धर्म को हमेशा अपने करीब रखिए, उसको कभी अपने से जुदा मत करिए, और जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे आपको प्रसिद्धि नहीं मिलेगी, आपको सुख शांति नहीं मिलेगी। और पंडित धीरेन्द्र शास्त्री पिछले चार दिनों से पटना के नौबतपुर के जिस मठ में हनुमंत कथा सुना रहे हैं, उनकी बात को सुनने के लिए लाखों लोग आ रहे हैं और उन्हीं लोगों से धीरेन्द्र शास्त्री अपील कर रहे थे कि देखिए, जब अगली बार हम बिहार आए तो हमको ऐसा लगे कि बिहार राममय हो चुका है और ये सारे जो लोग यहाँ बैठे हैं वो राम के भक्ति में लीन हो चुके हैं। बाकी धीरेन्द्र शास्त्री बहुत कुछ कहते रहते हैं, हम आपको बता रहे हैं, आप अपनी इस पे प्रतिक्रिया दीजिए। फिर आपसे जल्दी मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।